बिस्मिल्लाहराख्मान इरहीम असलाम अलेकम CS504 Software Needing 1 GDB इसका 9 और 10 ओपन रहेगा तो software testing के related है तो आप kindly final के अंदर भी testing और उसकी types और उनके related सच कर लीजेगा पढ़ लीजेगा software testing debugging में क्या फरक होता है इनको भी लाजमी देखिएगा में final के लिए ये कोई इतना मुश्किल नहीं था software testing is the process of examining and verifying software product with the purpose of identifying the errors gaps or missing requirement versus the actual requirement do you think that the software testing is a destructive activity the my answer is yes software testing is a destructive activity as compared to constructive it is also constructive and destructive but मैं आपको कुछ reasoning दोंगा आप लोग ये लिख सकते हैं अच्छा ये काम सही कर रही है ये requirement सही है यहां तो नहीं error ये input जो दी है तो actually हम लोग इनको जो product मिलती है जिसने test करना होता है वो उसको तोड़के देखता है वो उसको breakdown करता है उसको छोटे-छोटे हिस्सों में ले जाता है ता कि इसमें कोई गलती तो नहीं है overall इसका बहुत benefit होता है destructive activity का कि के आप चीजों को breakdown करके देखते हैं और जब आपकी product सही तरह चेक हो जाती है सही टेस्ट हो जाती है उसमें कोई आरा नहीं होता तो एक कॉंपनी की रैपो अच्छी रहती है testing अगर अच्छी होगी तो रैपो अच्छी होगी तो आपके जो money making है वो अच्छी होगी तो as compared to coding अब आप बताएं coding constructive है destructive है अब मैं coding कर रहा हूं एक software बना रहा हूं तो coding एधा constructive construct करना है बनाना है और software testing उस चीज़ को बनी हुई को test करते हुए मैं क्या करूंगा मैं code को खोल खोल के देखूंगा नहीं कि यह component सही चल रहा है नहीं चल रहा तो मैं code को proper check करूंगा तो checking जो की जाती है जो testing की जाती है वो एक destructive activity है तो उसके लिए मैं आप लोगों को सबसे पहले एक tools qa website है tools qa तो उसके अंदर उसने यहां पर मैंने district को सर्च किया तो उसने बोला के software testing is usually fall in the category of destructive work और negative work because testing software need the mindless to break the application software has considered the destructive process additionally software testing established उसने कहा के हान जी यह इसको हम negative work की लेते हैं एक चीज़ आपकी बनी हो और उसको मैं तोड़ूं तो आपको क्या लगेगा तो आपको तो बुरा ही लगेगा ना तो एक destruction हो रही है तबाह को नहीं हो रहा है आप कोई किसी का आप देखिएगा कि कोई website बनी हुई है तो आप उसको खोल खोल किसके मैन्य लग कर रहें उसकी यह चीज़ लग कर रहें आप किसी का क्षाना बना हुआ है उसको क्या करते हैं उसमें से चीज़े निकाल ने करें तो फिर क्या होगा तो आप चीज़ों को test करते हैं तो test करते हैं तो टेस्ट करतना एक destruction work है लेकिन overall it is a good thing to be destructive of a testing. तो designer destructive process जो है वो actually हमें help करता है to achieve the constructive purpose. हम कैसे without testing कैसे पता कर सकते हैं कि हमारी coding सही है. तो हमने अगर कंस्टक्शन वर्क को उस गोल को अचीव करना है तो हमें साफ़र टेस्टिंग कर खाया है पान जी अगर आपको मेरी एफट पसानदा ही है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करदें लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करदें लेकिन सब्सक्रिप्शन लाजभी करें अगर मेरी आपको आफट पसानद आ रही है मेरी वीडिए पसानद आ रही है मेरी इसाइनेमेंट्स पसानद आ रही है तो सबस्क्राइब करें compart bar subscribe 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 thank you destructive process है उसमें से गुजर के जाना पड़ेगा तो यह तो एक आपको साइड दिखाई यहाँ पे एक और आपको चीज़ दिखाते हैं डिस्टक्ट टेस्टिंग कैन बीवीड अधिस्टिक्टिव प्रोसस्स और डिबगिंग इस अ कंस्टुक्टिव वन however testing and debugging should be should go hand in hand we perform one right after another so debugging finding the errors testing is a checking the working of the software working on the website another one a core website medium kipra man search here as testing can be destructive activity it is important for software tester to report defects and failure as objectively and politely as possible to avoid hurting and upsetting other members related to the project मतलब यह नहीं किसी को तांग करना के destructive activity है कि आपने वाँ वाँ मैंने यार पकड़ लिए आपके आप ने तो बहुत ही बुरा सा फरोना यह देखनी मैंने लाइन लगा दी यह गलतिया है पकड़ने की तो यह नहीं है किसी को तांग नहीं करना इसका में पर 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 कोंपनी के फाइदे के लिए कि आप जितनी जल्दी डिफेक्ट को find out कर लेंगे इतना ही अच्छा हमारा टेस्टिंग प्रॉसस होगा और हम उनके थरू एर्ट को इलिमिनेट कर देंगे और इससे बहुत अच्छा हमारा साफ़ बनके निकलेगा और हमारी कॉंपनी और हमारी टीम की बहुत रैप ओपर जाएगी तो इसमें क्लैबोरेशन ज़रूरी है इसमें जो है ओबराल बैन लोग एक ही वेबसाइट से ना लिखेगा आप इनको डिफरेंट जगह से एक एक दोदो लाइने लेके यह जो लाइने लिखी हुई है इनको पॉइंट बना के बीच में लिख देजएगा इस वेबसाइट पर तो यह पॉइंट काफी हैलफल हो सकते हैं कि यह क्यों टेस् करके दिखाऊंगा टेस्टिंग इस सम्टाइम एरनेसली व्यूद अ डिस्टेक्टिव एक्टिविटी वलो गलती से हम कहते हैं वाँ यह तो बहुत ही बुरी चीज़ है टेस्टिंग दो है ऐसा नहीं है टेस्टर जाब इस तू रवील दिफेक्ट्स, फाइंड वीक पॉ तो आप टेस्टिंग लिगा दें तो टेस्टिंग लिगा देंगे रोल रहाँ और तो इस लाइनस को मॉल्ट कर ले अपने लिहाज से क्या आप इसको किस तरह लिख सकते हैं अपने जीडीवी के अंदर अनदर वान एक गूगल में मैंने बुक सर्च की उसके अंदर constructive activity in that it is a verifying the corrections and functionality and it may be destructive activity in that the objective is to find defects in the implemented software testing verify the requirements are correctly implemented and and its yield the presence or absence of defects there are various types of testing include toh yeh अगला पहरा है तो नहीं लिखना लेकिन यह जो बाते हैं लिखिए नहीं बहुत मज़े की लिखिए हैं कि टेस्टिंग बहुत constructive and destructive इसने corrections को भी find out करना होता है and other side destructive हों क्यों है इसने find out the defects करने हैं और defects find out करके हम देख सकते हैं कि our requirements to have implemented हुई है सही के नहीं हुई तो I think so I will create a lot of lot of data for you to make it combine and make it different from each other ताके सारे लोग अलग अलग लिख सकें किसी को zero ना मिले हर बंदा अपनी अपनी line combine करे और उसको लिख ले इन websites के मैं कोशिश करूँगा link description में दे रहूं और वहां से आप फिर in message आके ढूंड ले जागे destructive activity या destructive सिरफ वर्ड सच करें तो आपको फिर वो उन लाइनों को match करना असान हो जागा और उनको फिर rewrite कर ली जागा same to same lines का पी नहीं करनी thank you, thanks for watching